Guys we are back again with a new video.
तो कैसे हैं आप लोग?
Comment करके बताएं कैसे हैं आप लोग।
तो आज हम किस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं?
आज हम देखेंगे who is Andrew Tate, Matrix people don't want to know you.
Okay,
चलिए वीडियो देखते हैं। वीडियो वाली लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वीडियो उधर भी देख लेना, उनको भी सब्सक्राइब कर लेना और हमें भी कर दो। Andrew Tate का आपको पता है?
नहीं,
अ, मुझे भी नहीं पता ज़्यादातर, मैंने इसकी क्लिप्स देखी हुई है, वो जो ऐसी रील्स में आ रही होती है, लेकिन पता नहीं है, है कौन। तो देखते हैं है कौन ये, और इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा।
चलो देखते हैं।
Here we go, Andrew Tate.
go.
Kind of like we're in the Matrix, like there's something missing because the people in charge try very hard to keep them asleep. You're constantly distracted by everything.
oh,
You are done. You are now full slave mode, and that's all they want.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हसी टीवी।
इनको सब्सक्राइब कर देना हसी टीवी
हसी टीवी,
या हसीब हसी।
हसी।
चार बार वर्ल्ड किक बॉक्सिंग चैंपियन और 2022 के अंदर गूगल पर सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला शख्स Andrew Tate इस्लाम कबूल करने के बाद से एक लंबी कंट्रोवर्सी में है।
ओ बॉक्सर है, ओ इस्लाम कबूल कर लिया। ओके
ये शख्स अमेरिकन है और मगरबी कल्चर से ताल्लुक़ रखता है और एक मजहबी क्रिश्चियन फैमिली में पैदा होने के बावजूद ये मजहबी तौर पर एथियस्ट था। एथियस्ट का मतलब ऐसे लोग होते हैं जो कि खुदा के वजूद पर यकीन ही नहीं रखते हैं।
ओके या
लेकिन अचानक से वर्ल्ड मैट्रिक्स को लेकर इनके बयानों ने दुनिया भर के अंदर एक नई बहस छेड़ दी है। इसके अलावा ये वेस्टर्न कल्चर के निज़ाम, होमोसेक्सुअलिटी, फेमिनिज्म और दुनिया के तमाम बड़ी बड़ी कंपनीज़ के मालिकों को एक्सपोज करने लगा कि कैसे ये अपने ही लोगों का खून चूस कर अपना बिजनेस चलाते हैं और फिर इसी बिजनेस प्रॉफिट को लोगों की बेहतरी पर खर्च करने का दावा भी करते हैं।
ओ ओके
क्योंकि इस एलीट क्लास ने लोगों को एक मैट्रिक्स या जाल के अंदर कैद कर रखा है, इनसे सच छुपाया गया है कि दुनिया की तबाही के ज़िम्मेदार कुछ ही ताकतवर लोग हैं या माफिया हैं जो कि इसे ऑर्गेनाइज तरीके से चला रहे हैं। यही ग्लोबल वार्मिंग, एलजीबीटी, फेमिनिज्म, मज़हब की तालीमात का मजाक उड़ाने और अपने प्रॉफिट के लिए लोगों का फ़ायदा उठाने के ज़िम्मेदार हैं, मगर ये सच लोगों को मालूम नहीं, आज तक इनसे छुपाया गया है। इस तरह खुलेआम दुनिया के माफिया को क्रिटिसाइज़ करने पर Andrew Tate के तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स को बैन कर दिया गया, ये कहकर कि ये अपनी ऑडियंस का ऐसी बातों से ब्रेन वॉश करके कॉन्स्पिरेसी या साजिशों को फैला रहा है जो कि हर एक प्लेटफॉर्म की कम्युनिटी रूल्स के खिलाफ है।
ओके
सो ट्विटर के अलावा इन्हें हर जगह से बैन कर दिया गया क्योंकि ट्विटर को हाल ही के अंदर एलॉन मस्क ने खरीदा है और वो फ्रीडम ऑफ स्पीच को लेकर कोई सख्त कानून नहीं रखते, इसलिए सिर्फ ट्विटर पर Andrew Tate को बैन नहीं किया गया।
या एलॉन मस्क, यस,
इस बैन के कुछ ही टाइम के बाद जब Andrew Tate वापस आया तो 24 अक्टूबर 2022 को यूएई की एक मस्जिद के अंदर इस्लाम कबूल करने के बाद इन्हें नमाज पढ़ते हुए देखा गया।
हम्म ओके
इनका कहना था कि इस टाइम के अंदर मैंने काफ़ी गौर फिक्र करने के बाद ये फैसला किया कि अगर दुनिया के अंदर बुराई मौजूद है तो यकीनन इसका उल्ट भी होगा, यानी अच्छाई भी ज़रूर होनी चाहिए, और इसी तलाश ने मुझे इस्लाम तक पहुंचा दिया और ये पैगाम मुझ तक मेरे मुसलमान दोस्तों के ज़रिए पहुंचा।
यस
इसके बाद हमने देखा कि मीडिया ने Andrew Tate के तमाम बयानात को काफ़ी तोड़ मरोड़ कर पेश किया और इसके कुछ ही टाइम के बाद इन पर human trafficking, fraud, sexual abuse और पोर्नोग्राफिक नेटवर्क चलाने का इल्ज़ाम लगाकर रोमानियन पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया।
ओ
और अपनी गिरफ्तारी से कुछ ही टाइम पहले अपनी ट्वीट के अंदर Andrew Tate का कहना था कि दुनिया के ये पावरफुल लोग सच सामने लाने पर मुझे मार देंगे, अब ये मेरी जान के पीछे हैं और शायद इसी वजह से इनको बख्श दिया गया और कुछ ही टाइम के बाद इनको रिहाई मिल गई। दुनिया भर में Andrew Tate को लेकर दो किस्म के बयानात रखने वाले लोग हैं। एक किस्म के वो लोग हैं जिन्होंने मीडिया पर इनके खिलाफ चलने वाले बयानात को देखकर जो क्लियरली Andrew Tate के खिलाफ इस्तेमाल किए गए इसी वजह से इससे नफरत करते हैं और कहते हैं कि इसने इस्लाम इसीलिए कबूल किया कि पूरी दुनिया से मुसलमानों की हमदर्दियाँ समेट सके।
ओके।
लेकिन इस बंदे की हकीकत दरअसल है क्या?
हाँ यार बताओ यार।
क्योंकि ये शख्स इंतहाई पुरअसरार है और इसके बारे में आप जितना कुछ भी जानते जाएंगे हर लम्हे के अंदर आप मज़ीद हैरान होते जाएंगे। पूरी दुनिया का मीडिया और सीक्रेट सोसाइटीज़ आखिर इसके पीछे क्यों पड़ी हैं?
ओके।
ये मैट्रिक्स क्या है जिसके बारे में वो हर वक्त बात करता रहता है? इसे किन ताकतवर लोगों से जान का ख़तरा है और आखिर क्यों? आइए ये सब बातें इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करते हैं। देखें, Andrew Tate के फेमिनिज्म, एलजीबीटी और मज़हब को लेकर व्यूज़ बिल्कुल वही हैं जो कि इस्लाम के अंदर तालीम किए गए हैं।
हम्म।
एलजीबीटी यानी लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर लोगों के बारे में वो सवाल करता है कि अगर कोई शख्स गे है या कोई लेस्बियन है, इनकी औलाद नहीं हो सकती, इनको कोई दिमागी मसला है। पर मेरा सवाल ये है कि ये कौन होते हैं मेरे बच्चों को ये सब सिखाने वाले कि वो भी इन चीज़ों को नॉर्मल समझें, या इनको ज़बरदस्ती सिखाने वाले कि वो भी इन चीज़ों को पसंद करें।
ओ। पॉइंट।
ये मेरे बच्चे हैं और मैं इनकी तरबियत करके इनको बताऊंगा कि क्या सही है और क्या गलत।
राइट।
लेकिन इन लोगों को ये हक किसने दिया?
हम्म।
सोसाइटी, मीडिया और गवर्नमेंट को किसने हक दिया कि टीवी पर या कोई कानून पास करके अपनी सोच मुझ पर और मेरे बच्चों पर मुसल्लत करें?
राइट यार। हम्म।
इसलिए मेरे बच्चों से दूर रहो। जबकि फेमिनिज्म को लेकर इनका कहना है कि फेमिनिज्म के नाम पर औरतों को मर्दों के बराबर लाकर खड़ा कर दिया गया है, इनके अंदर बेहयाई को फैलाया जा रहा है, इनका फैमिली सिस्टम सोचे समझे तरीके से तबाह किया जा रहा है।
ओ।
एक मर्द सुबह से शाम तक कमाता है और अपने घर से बाहर धूप, गर्मी और तकलीफ़ें बर्दाश्त करता है कि घर पर मौजूद अपनी माँ, बहन, बेटी को एक अच्छी लाइफ दे सके। लेकिन औरत इस बाहर की तकलीफ़ के लिए नहीं बनी। मर्दों और औरतों के ज़िम्मे अलग अलग काम है। औरत का काम नहीं है कि वो मर्द के साथ अधनंगी होकर एक जीती हुई ट्रॉफी की तरह अपनी नुमाइश करवाए। और ये सब कुछ उस मैट्रिक्स से कंट्रोल किया जा रहा है जो कि दुनिया के ताकतवर लोगों ने बनाया है। ये वो ताकतवर लोग हैं जो कि दुनिया के तमाम मीडिया, बैंक्स, पॉलिटिक्स और रिसोर्सेज के मालिक हैं।
ओके।
ये लोग जानबूझकर आम लोगों को भेड़ बकरियां समझकर इनके लिए ऐसे कानून बनाते हैं जिनके अंदर रहकर ये उलझ जाएं, इससे बाहर निकलने का सोच भी ना सकें।
When a man gets up at four in the morning to go carry garbage to earn a good wage, he ain't thinking, I'm gonna do this so I can oppress she's broke. He's doing it thinking so I can provide for my family, so my woman can stay at home and raise my kids and have nice nails while I'm out here carrying trash.
ओके। या।
You go to a coal mine, those dudes are not down there thinking about oppressing women. They're down there thinking about providing for women. Us men are prepared to take on more To protect you than you would possibly believe. Men are out here giving up their life for you chicks. And feminism prevents you respecting it.
Oh
What is
यानी ये एक मैट्रिक्स या जाला है जिसने हम सबको कैद कर रखा है और हम चाह कर भी इससे बाहर निकलने का सोच ही नहीं सकते।
यस,
और ये फेमिनिज्म और एलजीबीटी इन लोगों का सबसे बड़ा हथियार है। ये चाहते हैं कि वक्त आने पर जब इन्हें दुश्मनों से जंग करना पड़े तो इनके सामने हारे हुए जनाना सिफ्त के मर्द लिपस्टिक लगाए औरतों के लिबास में सामने खड़े नजर आएँ। इस फेमिनिज्म के चक्कर में औरतों ने अपनी जिम्मेदारियां और घर बार को छोड़ दिया और मॉडर्न बनने के चक्कर में औरत घर से बाहर निकलती है मर्दों के बराबर हकूक़ हासिल करने के लिए, लेकिन असल में वो इस काम के लिए बनी नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि औरतें मर्दों के बराबर काम नहीं कर सकती, बिल्कुल कर सकती हैं, लेकिन मर्दों और औरतों को इनकी जिसामत और इनकी सोच की बुनियाद पर जिम्मेदारियां दी गई हैं, क्योंकि किसी काम के अंदर औरतें अच्छी हैं तो किसी में मर्द अच्छे हैं। जब ये औरतें मर्दों के बराबर हकूक़ हासिल करने के लिए घर से बाहर निकलती हैं तो इनकी औलाद की तरबियत मीडिया, टीवी और सोसाइटी करती है, जो कि इनको ये सिखा रही है कि लेस्बियन होना, गे होना या किसी मज़हब को ना मानना आपकी पर्सनल चॉइस है, आप पर कोई ज़बरदस्ती नहीं।
बिल्कुल पॉइंट
हर औरत को मर्द की ज़रूरत है और इसके बगैर दुनिया का निज़ाम नहीं चल सकता, क्योंकि कोई औरत अकेले मर्द के बगैर ज़िंदगी नहीं गुजार सकती।
राइट,
और इस फ़र्क को ना समझने की वजह से ख़ानदानी निज़ाम जो कि मुआशरे की बुनियाद है वो टूट रहा है। दुनिया के बिजनेस को भी यही माफिया चला रहे हैं, जो कि ख़ुद तो दुनिया की बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियों को बनाकर इन्हें दुनिया भर के अंदर बेचकर इससे अच्छा खासा प्रॉफिट कमाते हैं और इसके बाद इन गाड़ियों के धुओं की पोल्यूशन से ग्लोबल वार्मिंग का रोना भी रोते हैं। हालांकि इन गाड़ियों की प्रोडक्शन के दौरान सबसे ज़्यादा वेस्ट और पोल्यूशन पैदा होता है, जिस पर कोई बात नहीं करता।
यस राइट यार,
लेकिन सबसे हैरत की बात यह है कि यही बिजनेसमैन लोग ग्लोबल वार्मिंग को लेकर अवेयरनेस और इससे रिलेटेड प्रोजेक्ट्स पर पैसा लगाकर दुनिया को बेवकूफ़ बनाते हैं। ये औरतों को अधनंगा बिल बोर्ड, टीवी और दुनिया भर के अंदर दिखाकर इसे अपना बिजनेस बढ़ाकर खूब पैसा कमाते हैं और फिर इसी पैसे से औरतों के हकूक़ की बात करते हैं।
ओके।
जबकि मज़हब को लेकर इनका कहना था कि मैंने मुसलमानों से ज़्यादा किसी को भी अपने दीन पर अमल करने वाला नहीं पाया और मैं सोचता हूँ कि अगर कोई दीन सच्चा है, मसलन अगर क्रिश्चियनिटी सच्चा मज़हब है तो पूरी दुनिया के क्रिश्चियन इस मज़हब की तालीमात पर अमल क्यों नहीं करते? क्योंकि यहाँ पर वेस्ट के अंदर जहाँ पर भी क्रिश्चियनिटी मज़हब के मानने वाले लोग हैं, यहाँ पर लड़कियाँ बार पार्टीज़ के अंदर डांस करती हैं, लड़कों के साथ रात रात भर घूमती हैं, मगर माँ बाप चाह कर भी कानून की वजह से इस पर सवाल नहीं कर सकते। क्या ये है अपने दीन पर अमल करना? जबकि दूसरी तरफ मुसलमान अपने दीन के मामले में इंतहाई प्रैक्टिकल हैं, इसके लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। यहाँ पर अगर कोई शख्स एक क्रिश्चियन मुल्क क्रोएशिया के अंदर एक टी शर्ट पहनकर पब्लिक के अंदर चला जाए जिस पर लिखा हो कि जीसस वाज गे, तो कोई इसे कुछ नहीं कहेगा। और यही काम मैं आपको चैलेंज करता हूं कि इस्लाम के बारे में या इनके प्रॉफिट के बारे में कोई भी गैर मुस्लिम मुल्क के अंदर भी करके दिखा दे और इसके बाद बच के दिखाए, क्योंकि इस गैर मुस्लिम मुल्क के अंदर भी इसकी जान को ख़तरा होगा।
लेकिन शायद जीसस भी मुस्लिम के गॉड है I think.
इसे कहते हैं अपने बिलीफ्स पर कायम रहना और इसकी इज्जत करना जिसको आप मानते हैं।
ओ वो है प्रॉफिट है, सॉरी।
जबकि क्रिश्चियन खुद टीवी शोज़, फिल्म्स और मुख्तलिफ इवेंट्स के अंदर जीसस यानी ईसा अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ किस्म के बेहुदा लिबास पहनाकर इनका खुद मजाक बना रहे हैं।
हाँ ये तो मैंने भी देखा है यार।
ये किस तरह का मज़हब है?
ये मैट्रिक्स के लोग दुनिया के सबसे बड़े मज़हब क्रिश्चियनिटी का मजाक इसीलिए बनवा रहे हैं कि लोग मज़हब से बेजार होकर दुनिया के हर मज़हब से बेजार हो जाएं, क्योंकि जब इंसान की ज़िंदगी से मज़हब को निकाल दिया जाए तो उसे वो हर चीज़ सही लगती है जो कि इसका दिमाग कहता है। वो किसी कानून या अखलाकियात का पाबंद नहीं होता जिससे माशरे के अंदर तबाही होगी, जराइम होंगे, कत्ल आम होगा और बेहयाई होगी, जो कि आज हमें दुनिया भर के अंदर देखने को मिल रही है।
Yeah.
अगर आपने मैट्रिक्स फिल्म देखी है तो यकीनन आपको ये सीन याद होगा जहां पर मॉर्फियस नियो को दो पिल्स देकर कहता है कि इन दोनों में से एक को चूज़ कर लो।
Yes, देखिए यार। Yeah, red, blue.
एक पिल को लेकर तुम दुनिया के बाकी आम इंसानों की तरह बन जाओगे, यानी खाना पीना, सोना जागना या जानवरों की तरह ज़िंदगी गुजार कर मर जाना।
Hmm.
लेकिन दूसरी पिल को लेकर तुम इस मैट्रिक्स यानी जाले को क्रॉस करके इससे बाहर जा पाओगे जहां पर दुनिया के बाकी लोग कैद हैं।
Yes.
इससे बाहर निकलकर वो सोच ही नहीं सकते तुम इस दुनिया में जा पाओगे। ये मैट्रिक्स के लोग यहीं पर रहकर दुनिया को कंट्रोल करते हैं और ख़ुद ऐसे कानून बनाते हैं कि लोग इनके मुताबिक जी कर एक रोज़ बिना सवाल किए जानवरों की तरह मर जाएं।
यार मैट्रिक्स मूवी आपने देखी है मैट्रिक्स? इसने मैट्रिक्स नहीं देखी यार।
ये मैट्रिक्स के लोग वही हैं जिन्हें आज हम दुनिया की सीक्रेट सोसाइटीज़, इल्यूमिनाती, फ्री मेसनरी के नाम से जानते हैं, जो कि दुनिया के पॉलिटिक्स, मीडिया, बैंकिंग सिस्टम, दौलत और रिसोर्सेज के मालिक हैं। खुद असला बनाकर दुनिया को बेचते हैं और फिर दुनिया को अमन का पैगाम देते हैं। और इसी मैट्रिक्स को हाईलाइट करने पर Andrew Tate को इस कंट्रोल मीडिया और सोशल मीडिया ने बैन करके इनका बाइकआउट किया, इसे दुनिया में बदनाम करने की कोशिश की, मगर ये चीज़ अल्लाह ने अपनी कुदरत के अंदर रखी है कि जिसको चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत।
Okay. Andrew Tate.
बेशक।
कामयाबी सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है, फिर चाहे पूरी दुनिया आपके ख़िलाफ़ क्यों ना हो।
Right.
Andrew Tate ने दुनिया के सामने इस्लाम कबूल किया और हर मुसलमान को इसका एहतराम करना चाहिए। इस वक्त वो इस्लाम को सीख रहा है, लिहाजा अगर इस दौरान इससे कोई गलती भी होती है तो इस पर क्रिटिसाइज़ करने की बजाय सबसे पहले खुद से सवाल करें कि क्या आप खुद परफेक्ट मुसलमान हैं।
Oh.
Andrew Tate का कहना था कि ये मैट्रिक्स के लोग मुझे आज नहीं तो कल मरवा ही देंगे, क्योंकि ये किसी भी कीमत पर सच दुनिया के सामने पहुंचना अफोर्ड नहीं कर सकते।
Lord Islam our so the matrix will not win. No. Inshallah.
और अगर ऐसा होता है तो समझ जाना कि मैंने खुदकुशी नहीं की क्योंकि मैं बुज़दिल नहीं हूँ, बल्कि मुझे कत्ल करवाया गया है।
Oh.
और अगर मैं ज़िंदा रहा तो आपको बहुत जल्दी ये समझ आ जाएगा कि मैंने जो कुछ भी इनके मुतालिक आपको बताया था वो सब सच है। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी कीमती राय का इजहार comment सेक्शन में ज़रूर करें।
हाँ यार बताओ और लाइक करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो। तो कैसी लगी आपको वीडियो?
हाँ यार कमाल की वीडियो थी और सौ परसेंट मतलब सच कहा गया इस पे बिल्कुल।
सच कहा गया। और Andrew Tate को मैं भी अब फॉलो करूँगा यार, क्या क्या बोलता है ये, और मज़ा आ गया। हंसी टीवी ने बहुत अच्छी वीडियो बना, बहुत अच्छे से समझाया सब, और मज़ा आ गया।
बिल्कुल।
और बत, मतलब कि सही सब कुछ बताया सही में, जो वो कर रहे कंट्रोल कर रहे हैं पावर में जो है है तो लोग, वो तो सबको पता है लोग हैं।
बिल्कुल। और फिर अब उनकी बात करते हैं।
इल्यूमिनाटी भी कहते हैं उनको, इल्यूमिनाटी भी कहो, मैट्रिक्स हो, सेम ही चीज़ है।
बिल्कुल।
आप भी comment करके बताना आपको कैसी लगी और Andrew Tate आपको कैसे लगते हैं comment करके बताना। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।